नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका gyansection YouTube चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे मोबाइल का जो कीबोर्ड होता है उसे हम कैसे चेंज करेंगे। आज हम सैमसंग के मोबाइल के बारे में बताएंगे, जो कीबोर्ड होता है उसे आप चेंज कर पाएंगे। आपके सामने ये थंबनेल है और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में देखिए येलो कलर का कीबोर्ड है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट सैमसंग का आता है, और राइट हैंड साइड में ये जो कीबोर्ड आपको दिख रहा है ये जी बोर्ड का कीबोर्ड है। आपके सैमसंग में मोबाइल में ये कैसे काम करता है चलिए हम आपको बताते हैं, और कैसे चेंज करेंगे ये भी बताते हैं। इसके लिए हम चलते हैं हमारे मोबाइल स्क्रीन पे। यहाँ पे हम मोबाइल स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे मैं अगर कुछ सर्च करता हूँ तो मेरा जो कीबोर्ड है वो देखिए येलो कलर का आ रहा है। अब ये जो येलो कलर का कीबोर्ड है आपको इस तरह से सेट करना है। इसके लिए भी मैंने आई बटन पे लिंक दिया है एक वीडियो का, उसे ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। अब ये सेट हो गया इस तरह से, बट मुझे चाहिए कि जी बोर्ड वाला कीबोर्ड मुझे चाहिए, तो मैं कैसे सेट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में जो नंबर है वन टू थ्री, यहाँ पे एक सेटिंग बटन है, इस पर आप क्लिक करिए। ये जो गियर आइकॉन है इस पर क्लिक करिए। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब कुछ इस तरह से सैमसंग कीबोर्ड शो होगा। अब थोड़ा ये जो बैक बटन है सैमसंग कीबोर्ड के पास की, इसको प्रेस करिए। इसको जैसे आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफ़ॉल्ट ये शो होगा। अब आपके सामने डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड जो है वो सैमसंग का कीबोर्ड है। देखिए एक ही कीबोर्ड है, इसीलिए आपको सैमसंग का कीबोर्ड ही शो हो रहा था। अब मैं चाहता हूँ कि मुझे इतने सारे जो नीचे कीबोर्ड है ये भी शो हो, तो गूगल वॉइस टाइपिंग इस पर भी मैं क्लिक कर दूंगा, मैसेज आएगा, ओके करेंगे। जैसे जो जो आपको कीबोर्ड चाहिए उसे आप एक्टिवेट यहाँ से कर दीजिए। तो मुझे ये सभी चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट स्विफ्ट की कीबोर्ड एक्टिवेट किया, उसके बाद में जी बोर्ड को भी एक्टिवेट किया, उसके बाद में टॉक बैक को भी एक्टिवेट किया। ये इतने सारे कीबोर्ड मैंने एक्टिवेट कर दिए। अब आपको डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से चूज़ कर लेना है आपको कि कौन सा आपको कीबोर्ड डिफ़ॉल्ट चाहिए। तो मैं डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड जी बोर्ड कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए इस तरह से। अब ये हो गया। अब इसे मिनिमाइज़ करते हैं। अब देखिएगा सर्च बटन पे और एक बार क्लिक करके आपका जो कीबोर्ड है वो बदल गया है। अब ये जी बोर्ड हो चुका है। और यहाँ से आप इंग्लिश देख रहे हैं स्पेस बार, इस पर अगर लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो इतने कीबोर्ड आपके सामने शो भी हो जाते हैं और आप इसमें से कोई भी कीबोर्ड चूज़ करके सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अभी कौन सा चल रहा है, इंग्लिश यू के चल रहा है। आप यहाँ से ये जो इंग्लिश इंडिया सैमसंग कीबोर्ड भी चूज़ कर सकते हैं, टॉक बैक भी चूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे टॉक बैक सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे एक मैसेज आता है, नेक्स्ट कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये टॉक बैक आपका सिलेक्ट हो गया। फिर से आप इंग्लिश बटन पे क्लिक करते हैं और यहाँ से जो स्पेस बार है उस पर क्लिक करके रखना है। यहाँ से आप और यहाँ पे आपका जो कीबोर्ड है वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। जैसे अभी मैं चाहता हूँ कि इंग्लिश इंडिया जो सैमसंग कीबोर्ड है वो भी एक्टिवेट हो, या मराठी वाला ये भी एक्टिवेट हो। तो देखिए मैं मराठी वाला भी एक्टिवेट करके आपको बताता हूँ। देखिए मराठी इंग्लिश यहाँ पे हो गया है। फिर से लॉन्ग प्रेस करेंगे स्पेस बार पे और सैमसंग कीबोर्ड पे क्लिक करते हैं तो आपका सैमसंग कीबोर्ड भी एक्टिवेट हो जाएगा।
देखिए इस तरह से। तो इस तरह से आपने जाना कि हम किस तरह से आपके जो कीबोर्ड्स है वो एक्टिवेट कर सकते हैं, इसका जो लेआउट है वो बदल सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस तरह के टेक्निकल वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।